नए साल पर ये करें उपाय। ज्योतिष के कुछ उपाय करने से आपके लिए नए साल की शुरुआत शुभ रहेगी और साल भर आपकी कामनाएं भी पूरी होती रहेंगी। पहला, नए साल की शुरुआत किसी धार्मिक स्थल पर शीश नवाकर करनी चाहिए। जिस भी धर्म को हम मानते हैं, पूरी आस्था और श्रद्धा के साथ अपने देव गुरु की पूजा करनी चाहिए। देवी देवताओं की पूजा अर्चना पूरे विधि विधान के साथ करनी चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति को शुभ फलों की प्राप्ति होती है और जीवन में आने वाली सभी परेशानियां या तो दूर हो जाती हैं या कम हो जाती है। नए साल की शुरुआत बुजुर्गों के आशीर्वाद से करनी चाहिए। इससे देवगुरु बृहस्पति की पूरी कृपा बरसती है। ज्योतिष में बृहस्पति को सबसे शुभ और तरक्की देने वाला ग्रह माना जाता है। ज्योतिष के मुताबिक बड़े बुजुर्गों यानी माता-पिता और गुरुओं का आशीर्वाद लेने से बृहस्पति मजबूत होते हैं। तांबे के लोटे में पानी भरें और उसमें थोड़ा सा केसर भी डाल लें। इसके बाद ये पानी शिवलिंग पर चढ़ाएं। जल चढ़ाते समय ओम महादेवाय नमः मंत्र का जाप 108 बार करें। शिवजी के वाहन नंदी यानी किसी बैल को हरी घास खिलाएं। ज्योतिष में सूर्य को ग्रहों का राजा माना जाता है। यह इतना शक्तिशाली होता है कि जिसकी कुंडली में सूर्य बली हो, उसका बाकी के ग्रह कुछ बिगाड़ नहीं सकते। ऐसे में सभी राशियों के लोगों को सूर्य से जुड़े उपाय करने चाहिए। रोजाना प्रातःकाल में सूर्य को अर्घ दें। अगर आप रोजाना जल नहीं दे पाते तो नए साल के पहले दिन ऐसा जरूर करें। ऐसा करने से साल भर सूर्य की कृपा दृष्टि बनी रहती है। हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे को बहुत पवित्र और पूजनीय माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि जो लोग नियमित तौर पर तुलसी की पूजा करते हैं, उन पर भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा बनी रहती है। नए साल पर घर में तुलसी का पौधा लगाएं और रोजाना इसकी पूजा करें। इससे घर की नकारात्मक ऊर्जा दूर होगी और घर में शांति का माहौल बना रहेगा। इसके अलावा गणपति का पूजन करें। हिंदू धर्म में गणपति को सभी कार्यों में सबसे पहले पूजा जाता है। इनकी कृपा से बुद्धि मिलती है। अगर बुद्धि सही दिशा में कार्य करे तो सभी परेशानियां हल हो सकती हैं।